गरीब माबाप के पास नहीं थे बच्ची की डिलिवरी के बाद देने को पैसे तो डॉक्टर ने की शर्मनाक हरकत आईए जानते हैं इस शर्मनाक हरकत के बारे में डॉक्टर को भगवान का रूप इस वज़े से कहते हैं क्योंकि उनके हाथ में इनसान की जिन्दगी होती हैं कोरुना काल में भी इनहीं डॉक्टर्स ने अपने बारे में ना सोचते हुए कई लोगों की जिन्दगी बचाई थी पर जहां इस संसार में अच्छे इनसान भी हैं तो वहीं कुछ ऐसे लोग भी हैं जो डॉक्टर होने के बाद भी किसी शैतान से कम नहीं होते हैं और आज हम आपको एक ऐसी ही मानवता को शर्मसार कर देने वाली घटना के बारे में बताने वाले हैं रिक्षा चालक संभू नारायन की पतनी प्रेगनेंट थी और जुसके बाद उसे आगरा के एक प्राइविट हॉस्पिटल में ले जाया गया जहां पर उनके बच्चे की डिलिवरी भी हुई लेकिन हॉस्पिटल में जो बिल बना वो 30,000 रुपए का था और उसे चुकाने में रिक्षा चालक असमर्थ थे जब उसने डॉक्टर को ये बताया कि उनके पास बिल देने जितने पैसे नहीं है तो लोगों की जान बचाने वाले उस डॉक्टर ने उस नन्ही सी जान को ही बेच दिया और उस बच्चे के बदले में उसे 1,00,000 रुपए मिल गए और उस बच्चे के माबाप को कुछ पैसे दे कर वहां से भगा दिया और तब इस बात का पता मीडिया को चल चुका था जब उन्होंने इस चीज का कवरेश किया तो उस व्यक्टी ने जिन्होंने उ नात में लोग अपनी जिन्दगी थमा देते हैं वो ऐसा करेंगे तो लोगों के बीच में ये चिंता जरूर रहेगी खास तोर पर गरीब लोगों को जो अपने परिवार के लिए इन बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज के लिए आते हैं तो इस शर्मनाग गटना के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे नीचे हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए और इस वीडियो को फेस्बूक और वाट्सैप पर जादा से जादा शेयर करें